हेलो फ्रेंट्स नमस्कार गुड इबनिंग आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल ट्रिपल सी बाइफा शड़ी पर तो आज की इस क्लास में आप सभी के लिए 30 क्वेशन होंगे और यह सभी 30 प्रस्ट इंटरनेट से संबनने थें तो जिन बच्चों का दिसंबर में एकजाम है और फिर आगे आने वाले समय में ट्रिपल सी का एकजाम है आप सभी के लिए क्लास काफी इंपॉर्टेंट होती हैं क्लास का जो समय होता है वो रेगुलर होता है इंटरनेट में टर्म टीसीपी आईपी का पूरा नाम क्या होता है ठीक है आपको आंसर करना है इंटरनेट में टर्म टीसीपी आईपी का फुल फॉर्म क्या होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोवाइडर और इंटरनेट प्रोडोकॉल ट्रांसमिशन कंट्रोल प IP का full form होता है transmission control protocol और IP का मतलब होता है internet protocol तो यहाँ पर हमारा B option right होगा transmission control protocol और internet protocol ठीक है चलिए question number अगला आपके सामने है और यहाँ पर आपसे पूचा है internet banking का अर्थ क्या होता है internet banking का अर्थ पूचा है net पर बैंकों की बैठक, net practice, internet के जरिये banking या फिर all of these उप्रोक्त में से सभी internet banking से क्या मतलब होता है क्या आर्थ होता है internet banking का मतलब होता है internet के जरिये bank यानि की c option यहाँ पर आपका correct हो जाएगा internet के जरिये bank ठीक है रगला question आप से पूचा है नेमन लिखित में से connectivity का उधारण कौन सा है ठीक है connectivity का example कौन सा है internet, floppy disk, power card या data यहाँ पर आपका सही जवाब क्या होगा internet आपका right answer हो जाएगा option पहला ठीक है अगला question पूचा है email में trash folder से क्या समझते हैं email में जो trash folder होता है इस trash folder से आप क्या समझते हैं option है इसमें भेजे गए mail होते हैं इसमें virus होते हैं इसमें delete किये गए mail होते हैं या फिर इसमें से कोई नहीं तो जो trash folder होता है इसका क्या काम होता है यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा C, इसमें डिलीट किये गए मेल होते हैं, जो भी मेल आप डिलीट कर देते हैं, वो आपके ट्रैस फोल्डर में चले जाते हैं, तो C आपका यहाँ पर करेक्ट है, और अगला कुशन आप से पुछा है, डैस ऐसे डिवाइस हैं, जिनका प्रियोग टेली कम्मणिकेशन लाइनो पर डाटर ट्रांस्मिट करने में किया जाता है, तो यहाँ पर आमारा सही जवाब होगा मॉडम, ठीक है द्याँ रखना है, नमबर C, correct हो जाएगा modern चलिए अगला question आपको बताना है और यहाँ पर आप से पूछा है unsolicited email क्या दर्साते हैं? unsolicited email को क्या कहते हैं? ठीके? unsolicited email को क्या बोलते हैं? तो यहाँ पर हो जाएगा d spam ठीके जो spam mail होते हैं उनको हम unsolicited होते हैं यानि कि अवँचित mail ठीके जो आपके अंचाहे mail होते हैं उसको हम spam के नाम से जानते हैं d option आपका यहाँ पर correct हो जाएगा unsolicited email ठीके? चलिए question नमर अगला आपको आंसर करना है और यहाँ पर आप से पूछा है dash का प्रियोग करते हुए webpage का code लिखा जाता है अब यहाँ name में से कौन सा option correct हो जाएगा? means name में से किसका प्रियोग करते हुए webpage का code लिखा जाता है यहाँ पर हमारा correct answer होगा option b html क्योंकि आपको बता है html के प्रियोग से ही आप webpage का code लिखते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा html html का full form क्या होता है? hyper text markup language इसको भी ध्यार रखना है hyper text markup language होता है html का पूरा नाम अगला question बताईए एक pointer dash पर position किया जाता है तब इसका आकार हाथ जैसा हो जाता है एक pointer कहाँ पर position किया जाता है तब इसका आकार हाथ जैसा हो जाता है grammar error, hyperlink, screen tip या spelling error question number 8 का सही जवाब क्या होगा? तो यहाँ पर option b हो जाएगा आपका hyperlink pointer ले जाते हैं तो बहाँ पर उसका आकार यानि की pointer का जो आकार होता है वो कैसा हो जाता है हाथ जैसा हो जाता है hand shape में आ जाता है ठीक है तो वी option आपके यहाँ पर correct है को चलिए question अगला बताईए जब इंटरनेट का प्रयोग संदेश प्रेसित करने में किया जाता है तो यहाँ सुवधा कहलाती है तो यहाँ पर हो जाएगा c option number c हो जाएगा email ठीक है option number c हो जाएगा email और एकला question आपको बताना है html का पूरा नाम क्या होता है html का पूरा नाम क्या होता है यहाँ पर कौन सा correct answer होगा और देखिए जिन बच्चों का डेली पुलिस का एक्जाम है ठीक है या जो बच्चे यूपी PCL एक्जाम की त्यारी करते हैं जहाँ पर computer पूछे जाता है तो उनके लिए class काफी helpful हो सकते हैं है html का पूरा नाम आपको यहां पर बताना है ऑप्संस हो जाएगा hyper text markup language होता है html का पूरा नाम ठीक है चलिए कॉर्स्टर नमर अगला और यहां पर पुचाए भारत में सरव पर्थाम internet निम्ण लिखित मेंसे किस के द्वारा चलाया गया था भारत में सर्व पुर्थम इंटरनेट निम्र में किसके दौरा चलाया गया था यहां पर आपका राइट आणसर हो जाएगा VSNL के दौरा ठीक है यहां पर हो जाएगा VSNL के दौरा और VSNL का फुल फॉर्म क्या है विदेश संचार नेगम लिमिटेड ठीक है कि इस टीटीटीप का प्योग में किया जाता है आ यहां पर ओप्शन है WORKBOOK, SERVER beacon, WORK Bonus capitalist। और WP इस टीटीप का उप्योग किसमें होता है व at p j me होता है option number यहां पर हो जायगा टिया आपका ठीक है ध्याहरखना है WP START HTTP का प्रियोग होता है और HTTP का फुल फॉर्म क्या होता है उसका मतलब होता है Hyper Taxed Transfer Protocol Hyper Taxed Transfer Protocol होता है इसका पूरा नाम अगला प्रसन है www.w.dias protocol का उप्योग करता है www.w.dias protocol का उप्योग करता है FTP, HTTP, WVC या MTP यहाँ पर भी आपका option हो जाएगा V, HTTP protocol इस्तिमाल करता है www ठीक है जैसा भी विताया HTTP का फुल फॉर्म क्या होता है और अगर आपको मिलता है HTTPS तो Yes का मतलब हो जाएगा फिर Secure ठीक है यहाँ पर हो जाएगा Secure HTTPS का मतलब हो जाएगा सिक्क और इसको भी आपको धिया रखना है अगला कोशन है एक वेब साइट समू है डैस, वेब पेजेज या HTML डाकुमेंट का ग्राफिक फाइलों का लॉक कुंजी उपर इप्त सभी एक वेब साइट निमनमेसी किसका समू है तो सही जवाब है वेब पेजेज या फिर HTML डाकुमेंट का समू होता है एक वेब साइट ऑप्शन पहला पहला करेक्ट आंसर है आपका और एगला कोशन पूछा है इस्पैम निमनमें किसे कहते हैं इस्पैम निमन लिखित में से किसे कहते हैं डिलीट इमेल, अनसॉलिस्टेड इमेल इनकमिंग इमेल या इन में से कोई नहीं इस्पैम जो होते हैं वो निमनमें से कौन से होते हैं जैसा कि अभी आपको बताया था इस्पैम क्या होते हैं जो आपके अनसॉलिस्टेड इमेल होते हैं वही आपके spam होते हैं जो अवंचित mail आ जाते हैं उनको हम spam के नाम से जानते हैं ठीक है यहाँ पर हो जाएगा आपका option number V correct अगले question आपको बताना है कोई वे page access करने पर सबसे पहले जो page या main page दिखाई पड़ता है उसे क्या कहते है जब आप किसी वी website को access करते हैं किसी website पर visit करते हैं जो उसका पहला page होता है उसे क्या कहते हैं तो ध्यार रखना है यहाँ पर सही जबा हो जाएगा home page ठीक है पहले page को हम home page के नाम से जानते हैं अगले question आपको बताना है दुनिया का सबसे पहला network कौन सा है दुनिया का सबसे पहला network dash है अब यहाँ पर पूछा है NSFnet, Arpanet Internet या फिर none of these चलिए दुनिया का सबसे पहला network कौन सा है और जिन बच्चों ने अभी तक class को share नहीं किया है तो सभी साथी class को share करें और like सभी बच्चे करें जो भी देख रहे हैं तो सभी लोग like और share करें और जो साथी चैनल पर अभी तक नए हैं जिन्होंने subscribe नहीं किया है तो आप सभी चैनल को जरूर subscribe करें साथ में बिलेकर भी on कर लिना ताकि notification भी आपको मिलते रहें ठीक है यहां पर आपका right answer हो जाएगा option B अर्पानेट दुनिया का सबसे पहला network है कौन सा अर्पानेट है और इसका full form क्या होता है advance research project agency network होता है इसका पूरा नाम ठीक है दूसरा NSF net की अगर बात करें तो इसका full form होता है national science foundation network national science foundation network होता है इसका पूरा नाम ध्यार रखना है और internet को आपको पता होगा international network होता है ठीक है चलिए caution अगला आपको बताना है और और जी का सम्मंध किस छेतर से है और जी का सम्मंध किस छेतर से है सिच्छा गैर बैपसाइक या संगठन तो यहां पर हो जाएगा किस और यहां पर हो जाएगा थी को मस przysz अकुष्ण आपको बताना है is कि क्याना कुष्ण यहां पर हो मबर्च तो swipeर हो जाएगा आपका यहां पर तो सी आपसन आपका करेक्ट है और अगला कुशन आपको बताना है भारत में इंटरनेट की शुरुआद कब हुई भारत में इंटरनेट की शुरुआद कब हुई कौन सा यहां पर यह करेक्ट आंसर होगा दुध्या रखना है पहला आप्सन सी को जाएगा 15 अगर्स 295 को संचार के उद्यस से कंप्यूटर में क्या प्रियोग होता है सही जवाब है और एकला कुशन आपको बताना है इंटरनेट से समनदित FTP सब्द का पूरा मतलब क्या होता है FTP का मतलब आपको आंसर करना है क्या होता है यहां पर हो जाएगा File Transfer Protocol option पहला हो जाएगा File Transfer Protocol होता है FTP का पूरा नाम ठीक है और अगला question आपको बताना है www से सुरू होने वाला पता किसे समंद रखता है जो पता www से सुरू होता है वो किसे समंद रखता है मौडम से, इंटरनेट से, टेलीफोन से वैबसाइड से तो सही जवाब हो जाएगा D आपका वैबसाइड से है जो पता www से स्टार्ट होता है वो वैबसाइड से समंद रखता है option D आपका यहाँ पर correct है और अगला question पूछा है दूर बैठे व्यक्ति, इंटरनेट के दोरा संपर्क करके वस्तों, एवम सेवाओं वस्तों एवम सेवाइं खरीद विक्रीद अथा लेंदेन का कारे किस तरह से करते हैं e-commerce के मादियम से, इंटरनेट के मादियम से email के मादियम से या email से कोई नहीं तो यहाँ पर आपका हो जाएगा e-commerce के मादियम से option पहला correct हो जाएगा e-commerce ठीक है अगला question आपको बताना है email में से dot in domain क्या दरसाता है email में से dot in domain क्या दरसाता है internet, information, india या none of teach dot in domain क्या दरसाता है तो यहाँ पर correct answer होगा c, india dot in domain क्या दरसाता है india और एक चीद़ धिया रखना है dot के बाद जैसे com दिया है यहाँ पर 3 आपके लेटर दिये है ठीक है, जब 2 लेटर दिये हो तो वो 2 लेटर आपको country को दरसाते है dot in जैसे यह india हो गया तो option number यहाँ पर आपका c correct हो जाएगा अगला question मुचा है एक computer का data दूर इस्थित किसी अने computer पर internet से भेजने के लिए निमने मैंसे किस protocol का प्रियोग किया जाता है चलिए, question number 26 में आपका right answer क्या होगा जल्दे से बताना है एक computer का data दूर इस्थित किसी अने computer पर internet से भेजने के लिए निमने मैंसे किस protocol का प्रियोग किया जाता है तो यहाँ पर हो जाएगा FTP ठीक है, file transfer protocol option number B आपका correct हो जाएगा FTP अगला question बताना है modem का पूरा नाम क्या होता है modem का पूरा नाम यानि कि full form आपको बताना है उध्यार रखना है modulator, remodulator होता है modem का पूरा नाम option number पहला हो जाएगा modulator, demodulator होता है modem का पूरा नाम 48 में आपको बताना है email का पूरा नाम क्या होता है email का पूरा नाम क्या होता है, full form क्या होता है email का पूरा नाम होता है electronic mail, option number C हो जाएगा आपका right, electronic mail होता है, email का पूरा नाम और अगला question आपको बताना है internet का पूरा नाम क्या होता है full form क्या होता है internet का full form क्या होता है यहाँ पर सही जवाब है option B, international network वर्क होता है internet का पूरा नाम ठीक है international network होता है अगला question आपको बताना है Google pay तो यहां पे है पे ठीक है Google पे एक प्रकार का e-wallet है सही जबाब करना है Google पे एक प्रकार का e-wallet है true है कि false तो बिल्कुल सही है गूगल पे प्रकार का e-wallet है option पहला यहाँ पर correct हो जाएगा ठीक है और आज की class बस यहीं तक थी उमीद है कि आप सभी को class प्रसंदाई होगी class अच्छी लगी हो उसको like करें share करें और जो भी साथी चैनल पर नए हैं पहली वार हैं आप सभी चैनल को subscribe करें और वेल इकन भी ओन करें ठीक है और आप सभी अपने मॉक्टेस्ट हमारी website www.cccbifash.com पर देते रहें बहाँ पर आपके लिए धीर सारे online मॉक्टेस्ट अवालेबल हैं जिन्हें आप कर सकते हैं इसके लावा अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझे mail कर सकते है वाट्सट अप कर सकते हैं इसके लावा आप मुझे अगर अभी तक आपने इस्टाग्राम पर फालो नहीं किया है तो आप इस्टाग्राम पर भी फालो कर सकते हैं ठीक है जिन बच्चोने टेलिग्राम चैनल जोई नहीं किया है आप नीचे टेलिग्राम चैनल का लिंक द